दोस्तों, अगर आप ग्राफिक pen tablet की मदद से PPT के ऊपर लिख लिख करके पढ़ाते हैं तो दोस्तों ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि दोस्तों अभी आपका क्या होता होगा कि जब आप ग्राफिक pen tablet की मदद से PPT के ऊपर लिखते होंगे तो आपका जो Mouse pointer है वो अच्छे से विजुअल नहीं होता होगा, यानी कि वो शो नहीं कर रहा होगा। लेकिन दोस्तों आज के इस वीडियो को देखने के बाद जब कभी भी आप ऑनलाइन पढ़ाएंगे और उसे जब आप OBS के थ्रू या किसी और सॉफ्टवेयर के थ्रू जब आप उसे रिकॉर्ड करेंगे तो उसमें आपका जो Mouse pointer है, यानी कि आपका जो पेन का पॉइंटर है, वो अच्छे से विजुअल हो पाएगा। और ये सारी चीज़ें कैसे होगा, कैसे करना है, यही सारी चीज़ें दोस्तों हम लोग स्टेप बाय स्टेप एक एक करके सीखेंगे। तो कैसे करना है आइए इस वीडियो में जानते हैं। इसमें ज़्यादा कुछ आपको नहीं करना है, बस एक सॉफ्टवेयर है उसे आपको डाउनलोड करके इंस्टॉल कर लेना है और उसमें कुछ सेटिंग करनी होती है, वो सारी चीज़ें आप कर लेंगे तो दोस्तों आप इस चीज़ को अच्छे से अचीव कर पाएंगे। मान लीजिए दोस्तों कि मैं एक टीचर हूँ, मुझे ऑनलाइन पढ़ाना है, तो इसके लिए सबसे पहले मैं क्या करूँगा, एक PowerPoint प्रेजेंटेशन तैयार करूँगा। और ये कैसे तैयार करते हैं इस पे दोस्तों मेरे चैनल पे बहुत सारे वीडियो बने हुए हैं, आप ट्यूटोरियल को देख करके सीख सकते हैं कि ऑनलाइन पढ़ाने के लिए PowerPoint प्रेजेंटेशन कैसे बनाया जाता है। तो दोस्तों हमने प्रेजेंटेशन बना ली है, इस प्रेजेंटेशन को मैं ओपन कर लेता हूँ। तो दोस्तों इस तरह से आप जो है ऑनलाइन पढ़ाने के लिए प्रेजेंटेशन बना लेंगे। प्रेजेंटेशन बन जाने के बाद दोस्तों अब आपको क्या करना है, इसे मिनिमाइज कर देना है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों आप अपने लैपटॉप या पीसी में ओपन करेंगे OBS स्टूडियो, ठीक है। आपको इसके बारे में अगर और जानना है तो दोस्तों आप मेरा ट्यूटोरियल देख सकते हैं। मैंने एक पूरा प्लेलिस्ट बना रखा है OBS tutorial for teacher. हमने जो प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए बनाई है OBS tutorial for teacher, अगर आप दोस्तों इस प्लेलिस्ट की सभी वीडियो को देख लेते हैं तो दोस्तों आप OBS में एक्सपर्ट हो जाएंगे। तो इसमें दोस्तों ज़्यादा चीज़ें मैं नहीं बताऊंगा, इसमें ये सिखाऊंगा कि आप OBS से रिकॉर्ड करते समय Mouse pointer को कैसे विजुअल करा सकते हैं। तो दोस्तों यहाँ पे हमने सोर्स में ऐड कर दिया है डिस्प्ले कैप्चर। तो दोस्तों आपको यहाँ पे डिस्प्ले कैप्चर ही ऐड कराना है, आपको विंडो कैप्चर ऐड नहीं करानी है। तो दोस्तों आपको जो भी चीज़ें रिकॉर्ड करनी है आपको किससे करनी है, डिस्प्ले कैप्चर सोर्स के थ्रू जो है आपको ये सारी चीज़ें रिकॉर्ड करनी है, ठीक है। तो यहाँ आपको क्या करना है, डिस्प्ले कैप्चर सोर्स ऐड करा लेनी है, ठीक है। आपको विंडो कैप्चर ऐड नहीं करानी है, इसे मैं यहाँ से डिलीट कर देता हूँ।
ठीक है। और ये डिस्प्ले कैप्चर यहाँ पे कैसे ऐड करते हैं, तो दोस्तों इसके लिए आपको प्लस आइकन पे क्लिक करना है और यहाँ से दोस्तों आप क्या करेंगे, डिस्प्ले कैप्चर सोर्स ऐड करा लेंगे। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से ऑडियो इनपुट कैप्चर ऐड करा लेनी है, ठीक है। लेकिन ऑडियो इनपुट कैप्चर यहाँ पे तभी ऐड कराना है जब दोस्तों आपके ऑडियो मिक्सर में ये माइक वाला ऑडियो सोर्स यहाँ पे नहीं दिख रहा हो, ठीक है। लेकिन हमारा यहाँ पे ऑलरेडी जो है ऑडियो सोर्स ऐड किया हुआ है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे थ्री डॉट पे क्लिक करके प्रॉपर्टीज में जा करके यहाँ से दोस्तों मैं अपना माइक सेलेक्ट कर लूँगा। जैसे कि मैं अभी जो वीडियो रिकॉर्ड कर रहा हूँ, अभी मैंने जो माइक यूज किया है उसका नाम है दोस्तों एच डी वेबकैम सी तीन सौ दस, ठीक है। तो इसे मैं यहाँ पे सेलेक्ट कर सकता हूँ, लेकिन दोस्तों इससे मैं अभी ट्यूटोरियल रिकॉर्ड कर रहा हूँ, इसलिए दोस्तों ये वाला मैं सेलेक्ट नहीं करूँगा, मैं कोई और ही सेलेक्ट कर लेता हूँ। चलिए यहाँ पे मैं डिफ़ॉल्ट ही कर लेता हूँ और ओके कर देता हूँ। तो इस तरह से दोस्तों आप ये सारी चीज़ें कर लेंगे। और ये सारी चीज़ें करने के बाद अब आपको क्या करना है, यहाँ पे रिकॉर्डिंग ऑन कर देना है, ठीक है। स्टार्ट रिकॉर्डिंग ऑन कर देना है और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से इसे मिनिमाइज कर देंगे। OBS में हमने अभी तक कुछ भी नहीं किया है जिससे कि हमारा माउस कर्सर जो है हाईलाइट हो, यानी कि हमारा Mouse pointer विजुअल हो। OBS में कुछ नहीं करना होता है, आपको क्या करना होगा, एक एक्स्ट्रा जो है टूल डाउनलोड करके अपने लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल करना होगा और उस टूल का नाम है दोस्तों पावर टॉय, ठीक है, पावर टॉय। इसे हमने यहाँ पे पिन करके रखा है, पर दोस्तों जब आप इसे इंस्टॉल करेंगे तो यहाँ पे ये आइकन आपको दिखेगा, ठीक है। तो दोस्तों इसे मैं ओपन कर लेता हूँ, इस पर मैं डबल क्लिक करूँगा तो ये हमारा ओपन हो जाएगा, ठीक है। जब आप पावर टॉय सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करेंगे उसके बाद दोस्तों जब आप इसे अपने लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल करेंगे तो ये कुछ इस तरह से ओपन होगा। इसमें दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि इसमें जो है बहुत सारे फीचर हैं और इस टूल, इस सॉफ्टवेयर की मदद से दोस्तों हम लोग बहुत सारा काम कर सकते हैं। लेकिन दोस्तों हमें इससे ज़्यादा काम नहीं करवाना है, इसमें से बहुत सारे फीचर हैं, उनमें से एक फीचर को दोस्तों हमें यूज करना है और वो जो फीचर है दोस्तों वो है माउस यूटिलिटीज़, ठीक है, माउस यूटिलिटीज़। तो दोस्तों आपको इसके ऊपर क्लिक कर लेना है और जब दोस्तों आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो आपके सामने कुछ इस तरह का आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से इसे एनेबल कर देना है, यानी कि इसे ऑन कर देना है। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे चेक टिक लगा देंगे, ठीक है। और यहाँ पे दोस्तों ये जो सेटिंग है, यहाँ पे आप ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करेंगे, आप इसमें ये वाला ऑप्शन सेलेक्ट नहीं करेंगे। आप दोस्तों जो सेलेक्ट करेंगे वो करेंगे प्रेस लेफ्ट कंट्रोल ट्वाइस, ठीक है, ये वाला ऑप्शन आप यहाँ पे सेलेक्ट करेंगे।
उसके बाद दोस्तों आप नीचे आएंगे, नीचे में दोस्तों आपको एक और चीज़ें मिलेगा, माउस हाईलाइटर। तो दोस्तों आप माउस हाईलाइटर को यहाँ पे ऑन कर देंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से पेन टूल के ऊपर क्लिक करेंगे और उसके बाद दोस्तों आप विंडो शिफ्ट और एच प्रेस कर देंगे, ठीक है, विंडो शिफ्ट और एच। तो यहाँ पे मैं कर देता हूँ विंडो शिफ्ट एच, ठीक है। इस तरह से मैं यहाँ पे ये वाला शॉर्टकट ऐड कर दूंगा और उसके बाद मैं इसे सेव कर दूंगा। बस इतना ही दोस्तों हमें करना है, इससे ज़्यादा हमें कुछ भी नहीं करना है। फिर से दोस्तों मैं एक बार रिपीट कर देता हूँ, मैं क्या करूँगा, इस सॉफ्टवेयर का लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगा। तो दोस्तों आपको क्या करना है, लिंक पे क्लिक करके इस सॉफ्टवेयर को डाउनलोड कर लेना है, अपने लैपटॉप के पीसी में इंस्टॉल कर लेना है। इंस्टॉल करने के बाद दोस्तों आप इसे ओपन करेंगे। उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से माउस यूटिलिटीज़ में आएंगे और फिर दोस्तों आप यहाँ से इसे एनेबल कर देंगे और इसे भी एनेबल कर देंगे। उसके बाद दोस्तों इसमें बाय डिफ़ॉल्ट जो है शॉर्टकट की ऐड होते हैं, बट दोस्तों आप अपने पसंद का जो ऐड करना चाहें तो दोस्तों आप यहाँ पेन के आइकन पे क्लिक करके आप अपने पसंद का शॉर्टकट की असाइन कर सकते हैं, ठीक है। बस इतना ही करना है। उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, इसे क्लोज कर देना है। तो दोस्तों अब हमारा काम जो है हो चुका है, ठीक है। अब दोस्तों मैं आपको दिखाता हूँ, हमने वहाँ पे शॉर्टकट की असाइन किया था। कीबोर्ड के जो लेफ्ट साइड में कंट्रोल बटन है, अगर हम उसे दो बार प्रेस करेंगे तो देखिए क्या होता है, ठीक है। कीबोर्ड के लेफ्ट साइड में जो कंट्रोल बटन है, अगर हम उसे दो बार प्रेस करते हैं तो क्या होता है, चलिए प्रेस करते हैं तो ये हमारा कुछ इस तरह से होता है, यानी कि हमारा Mouse pointer जो है ये कुछ इस तरह से होता है, ठीक है। यानी कि अगर हमें कोई चीज़ को हाईलाइट करना होगा तो हम इस तरह से हाईलाइट कर सकते हैं, यानी कि कोई चीज़ को इस तरह से हम लोग दिखा सकते हैं। और ये सारी चीज़ें दोस्तों हम अक्सर अपनी वीडियो में यूज करते हैं आपको कोई चीज़ अच्छे से दिखाने के लिए। पावर टू आई सॉफ्टवेयर के बारे में मैं आपको एक्सप्लेन कर रहा हूँ और इसके बारे में मुझे अगर कुछ बताना है तो दोस्तों इसके लिए मैं ये सारी चीज़ें कर सकता हूँ, ठीक है। जैसे कि मुझे ट्यूटोरियल में ये चीज़ें आपको हाईलाइट करके दिखाना है, आपको फोकस करके दिखाना है, तो मैं क्या करूँगा, Mouse pointer को यहाँ पे लेकर के आऊँगा और यहाँ पे मैं कंट्रोल बटन को दो बार प्रेस करूँगा तो यहाँ पे इस तरह से मैं आपको इस चीज़ को दिखा पाऊंगा। फिर दोस्तों मैं इस पर क्लिक करूँगा, ठीक है, तो ये ओपन हो जाएगा। फिर मैं कहता हूँ कि आपको क्या करना है, इसे एनेबल करना है, तो मैं क्या करूँगा, यहाँ पे कंट्रोल को दो बार प्रेस करूँगा तो इस तरह से यहाँ पे मैं आपको जो है फोकस करके चीज़ों को दिखा पाऊंगा, ठीक है। तो इस काम के लिए दोस्तों हम लोग जो है इस टूल का यूज करते हैं। उसके बाद दोस्तों आप मेरे वीडियो में जो देखते हैं कि मेरा माउस कर्सर के नीचे येलो सर्कल लगा होता है, चलिए मैं आपको ये भी करके दिखाता हूँ। और इसके लिए दोस्तों हमने शॉर्टकट की असाइन किया है विंडो शिफ्ट और एच। और जैसे ही दोस्तों मैं विंडो शिफ्ट एच प्रेस करूंगा तो अब हमारा जो है माउस कर्सर एक्टिव हो जाएगा। तो दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि हमारे माउस कर्सर के नीचे येलो सर्कल आ जाता है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आप ये सारी चीज़ें कर सकते हैं। और ये चीज़ें दोस्तों बस आपको एक बार करना है, यानी कि दोस्तों आपको क्या करना है, हमने जो इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया है उस लिंक पे क्लिक करके दोस्तों आपको क्या करना है, पावर टॉय सॉफ्टवेयर को डाउनलोड करना है, इंस्टॉल करना है और उसके बाद दोस्तों जो सेटिंग मैंने आपको बताया है वो सेटिंग आपको कर लेना है। ये चीज़ें दोस्तों बस आपको एक बार ही करना है, बाकी दोस्तों आपको कुछ भी नहीं करना है। नेक्स्ट टाइम दोस्तों जब आपको कभी क्लास लेना होगा, जब आपको पढ़ाना होगा, तो दोस्तों बस आप क्या करेंगे, दो बार लेफ्ट कंट्रोल की को प्रेस करके देखेंगे कि आपका जो है माउस कर्सर यानी कि आपका जो पावर टॉय है वो काम कर रहा है या नहीं कर रहा है, ठीक है। और उसके बाद आपको क्या करना है, विंडो शिफ्ट एच प्रेस कर देना है और उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पे क्लिक करके देखना है कि आपका जो है माउस कर्सर हाईलाइटर इफेक्ट काम कर रहा है या नहीं कर रहा है। अगर यहाँ पे क्लिक करने के बाद कुछ इस तरह से सर्कल आ रहा है तो इसका मतलब ये है कि आपका जो माउस कर्सर का जो हाईलाइटर इफेक्ट है वो आपका काम कर रहा है, यानी कि आपका जो पावर टॉय है वो एक्टिव है, ठीक है। और जब दोस्तों हमारा पावर टॉय एक्टिव होता है तो यहाँ पे दोस्तों ये आपको दिखाई देगा। जब आप यहाँ पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरह से दिखाई देगा, ठीक है। तो इस तरह से ये सारी चीज़ें कर लेंगे। उसके बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, यहाँ से PowerPoint प्रेजेंटेशन को ओपन करना है। लेकिन उससे पहले दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, OBS में डिस्प्ले कैप्चर ऐड कर देंगे और यहाँ से रिकॉर्डिंग ऑन कर देंगे। अब दोस्तों यहाँ से मैं रिकॉर्डिंग स्टार्ट करूँगा और उसके बाद मैं इसे मिनिमाइज करूँगा और उसके बाद दोस्तों मैं PowerPoint ओपन करूँगा और यहाँ से दोस्तों मैं स्लाइड शो। तो इस तरह से दोस्तों ये हमारा थंबनेल हो गया कि आज की इस वीडियो में दोस्तों मैं आपको सिखाऊंगा कि आप OBS की मदद से अगर PPT को रिकॉर्ड करते हैं और उसके बाद दोस्तों जब आप ग्राफिक pen tablet से PPT के ऊपर लिखते हैं तो आपका Mouse pointer यानी कि आपका जो पेन है वो क्यों नहीं विजुअल होता है, इसे हम कैसे शो करा सकते हैं। अब दोस्तों मैं यहाँ पे क्या करूँगा, अपना ग्राफिक pen tablet लैपटॉप या पीसी से कनेक्ट करूँगा।
चलिए अब दोस्तों हमने यहाँ पे जो है ग्राफिक pen tablet कनेक्ट कर लिया है। यहाँ पे दोस्तों मैं आपको लिख करके भी दिखा सकता हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं, ये देखिए यहाँ पे दोस्तों मैं लिखता हूँ हेलो। देखिए अब दोस्तों आप यहाँ पे देख पा रहे हैं पेन का जो नीब है उसके नीचे येलो सर्कल आता है, ठीक है। यहाँ पे दोस्तों मैं सवाल में आता हूँ, PPT में आता हूँ। यहाँ पे दोस्तों हमारा सवाल आता है भारत के समुद्री मार्ग की खोज किसने की, ठीक है। इस तरह से आप पढ़ाएंगे और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ पे जो है ग्राफिक pen tablet की मदद से बड़े आराम से लिख सकते हैं। और जब भी, भी दोस्तों आप यहाँ पे लिख रहे होंगे तो आपका जो माउस कर्सर है वो यहाँ पे अच्छे से विजुअल हो रहा होगा, ठीक है। उसके बाद दोस्तों इसका अगर करेक्ट आंसर शो कराना है तो आप इस तरह से करा सकते हैं। और उसके बाद दोस्तों आप इसे जिस तरह से एक्सप्लेन करना चाहें, ठीक है, इसके बारे में जो भी चीज़ें और बताना चाहें तो दोस्तों आप इस तरह से यहाँ पे बता सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों आपको बस एक्सप्लेन करना है, इस तरह से दोस्तों आपको यहाँ पे लिखते जाना है और पढ़ाते जाना है, ठीक है। तो इस तरह से आप कर लेंगे। फिर दोस्तों यहाँ पे ये दूसरा सवाल आएगा कि विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है, विश्व स्वास्थ्य संगठन का मुख्यालय कहाँ है। इस तरह से आप पढ़ेंगे, इस तरह से आप एक्सप्लेन करेंगे। और उसके बाद दोस्तों आप यहाँ से जो है ऑप्शन को पढ़ेंगे कि हैंग, ओस्लो, जेनेवा या न्यूयॉर्क, इस तरह से आप एक्सप्लेन करेंगे। और यहाँ पे दोस्तों आपको और भी कुछ लिखना हो, एक्सप्लेन करना हो तो आप इस तरह से लिख लिख करके एक्सप्लेन कर सकते हैं। उसके बाद दोस्तों आपको एंटर की प्रेस कर देना है और जैसे ही दोस्तों आप यहाँ पे एंटर की प्रेस करेंगे तो जो सही आंसर होगा वो कुछ इस तरह से बता देगा। फिर दोस्तों आप इस तरह से आप पढ़ा सकते हैं, एक्सप्लेन कर सकते हैं, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों ये सारी चीज़ें चलती रहेगी और इस तरह से दोस्तों आप पढ़ाते रहेंगे, इस तरह से चीज़ें रिकॉर्ड होती रहेगी। और यहाँ पे दोस्तों आप जो भी चीज़ें लिख रहे हैं वो सारा कुछ दोस्तों OBS बहुत ही अच्छे से रिकॉर्ड कर रहा है। यहाँ पे दोस्तों मैंने आपको एक चीज़ सिखाया है कि आपको विंडो कैप्चर नहीं करना है, आपको क्या करना है, डिस्प्ले कैप्चर करना है। और डिस्प्ले कैप्चर के थ्रू दोस्तों आपको PPT को रिकॉर्ड करना है। अगर आप इस तरह से करते हैं तो दोस्तों आप यहाँ पे जो भी चीज़ें लिख रहे हैं ये भी रिकॉर्ड होगा और साथ ही दोस्तों आपका ये जो Mouse pointer के नीचे जो येलो सर्कल आ रहा है ये भी दोस्तों आपका रिकॉर्ड होता रहेगा, ठीक है। तो चलिए अब दोस्तों हमारा जो है पढ़ाया हुआ हो गया है, यानी कि हमारा रिकॉर्डिंग का काम खत्म हो गया है। अब दोस्तों हम लोग यहाँ से क्या करेंगे, OBS स्टूडियो को स्टॉप कर देंगे, यानी कि अब दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, रिकॉर्डिंग को स्टॉप करेंगे। रिकॉर्डिंग को स्टॉप करने के बाद दोस्तों अब हमें क्या करना है, फाइल के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको रिमुक्स रिकॉर्डिंग के ऊपर क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आपको मिलेगा थ्री डॉट, आपको थ्री डॉट के ऊपर क्लिक कर लेना है। और then दोस्तों आप उस फोल्डर में पहुंच जाएंगे जहां पे दोस्तों आपका रिकॉर्डिंग सेव हुआ है।
उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, यहाँ से ये डेट मैं देख लेता हूँ, हाँ ठीक है, यही वाला मेरा आखिरी वीडियो है। ये अगर ऐसा नहीं होता है तो आप यहाँ पे राइट क्लिक करेंगे और यहाँ पे दोस्तों सॉर्ट बाय में जाएंगे और यहाँ से आप डेट सेलेक्ट कर देंगे। तो इस तरह से दोस्तों अभी जो वीडियो रिकॉर्ड हुआ है वो सबसे नीचे आ जाएगा। फिर दोस्तों आप इस वीडियो को यहाँ से सेलेक्ट करेंगे, ओपन पे क्लिक करेंगे तो ये वीडियो यहाँ पे आ जाएगा। उसके बाद दोस्तों आपको रिमूव्स पे क्लिक कर देना है। तो इससे क्या होगा कि आपका वीडियो क्या होता है कि OBS में MKV file format में रिकॉर्ड होता है। लेकिन दोस्तों जब आप यहाँ पे रिमूक्स रिकॉर्डिंग कर देते हैं, इस तरह से इसे आप MP4 में कन्वर्ट कर देते हैं, तब जाकर के दोस्तों ये वीडियो जो है आपका MP4 में कन्वर्ट हो जाता है। और then दोस्तों आप इस वीडियो को किसी भी वीडियो एडिटिंग सॉफ्टवेयर में एडिट कर सकते हैं और आप इसे यूट्यूब पे अपलोड कर सकते हैं। ये तो दोस्तों हमारा रिकॉर्डिंग का काम खत्म हो गया है। अब रिकॉर्डिंग में हमारा सारा कुछ रिकॉर्ड हुआ है या नहीं हुआ है, Mouse pointer अच्छे से विजुअल हो रहा है या नहीं हो रहा है, ये चीज़ देखने के लिए दोस्तों हम लोग क्या करेंगे, आ, वीडियो फोल्डर में जाएंगे। ठीक है, यहाँ से मैं वीडियो फोल्डर में आऊँगा। दोस्तों आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये हमारा MP4 video बन चुका है। अब मैं दोस्तों इसे प्ले करके आपको दिखा देता हूँ। और फिलहाल दोस्तों मैं इस वीडियो का जो है ऑडियो म्यूट कर देता हूँ। यहाँ पे दोस्तों देख सकते हैं कि वीडियो की जो क्वालिटी है वो भी बिल्कुल ठीक ठाक है, कहीं पे कोई दिक्कत नहीं है। ठीक है, आगे की चीज़ें भी दोस्तों मैं आपको थोड़ा सा दिखाता हूँ। ठीक है, बढ़ा के मैं दिखाता हूँ। हाँ, यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं कि जब मैं माउस से लिख रहा हूँ तो यहाँ पे जो है Mouse pointer अच्छे से विजुअल हो रहा है। यानी कि दोस्तों जिस टाइम आप पढ़ा रहे हैं, जिस टाइम आप लिख रहे हैं, उस समय भी आपको विजुअल होगा और वही चीज़ें दोस्तों आपका यहाँ पे रिकॉर्ड भी होगा। ठीक है, तो इस तरह से दोस्तों आपका ये जो प्रॉब्लम था कि जब सर हम PowerPoint के ऊपर ग्राफिक pen tablet से लिखते हैं तो हमारा माउस कर्सर नहीं दिखता है, विजुअल नहीं होता है, आ, पता ही नहीं चलता है कि सर हम कहाँ पे लिख रहे हैं। तो ये प्रॉब्लम अगर आपका था तो दोस्तों I hope कि इस वीडियो को देखने के बाद और ये सारी चीज़ें करने के बाद, यानी कि जो चीज़ें मैंने आपको बताया है वो सारी चीज़ें दोस्तों अगर आप अपने लैपटॉप या पीसी में इंस्टॉल करके और वो सारी सेटिंग कर लेंगे तो दोस्तों ये प्रॉब्लम आपका सॉल्व हो जाएगा। तो बस दोस्तों आज के इस वीडियो में इतना ही। I hope कि जो भी चीज़ें मैंने आपको बताया है, सिखाया है, समझाया है, आपको जो भी चीज़ें पढ़ाया है वो आपको पसंद आया होगा। दोस्तों अगर आपको ये वीडियो, ये ट्यूटोरियल आपको पसंद आया है तो दोस्तों इस वीडियो को लाइक कर इस छोटे भाई का मनोबल बढ़ाएं। दोस्तों अगर EdTech Mitra चैनल पे नए हैं तो दोस्तों आप इस चैनल को सब्सक्राइब करके जाएं।